नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं हम दोस्तों? आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है जीवन में सफलता हासिल करने के लिए इंसान किस प्रकार से ऊर्जावान बने। केवल तस्वीरों के माध्यम से जो है इंसान अपने जीवन में बहुत सी मनोकामनाओं की पूर्ति कर सकता है। ये सभी जो है वास्तुशास्त्र में आपको आसानी से देखने को मिलेंगे, परंतु काफ़ी कंफ्यूजन रहते हैं कि हम किस तरीके की तस्वीरें लगाएँ। सबसे पहले तो आपको बताते हैं, बहुत कॉमन तस्वीर जो है वो है भागते हुए घोड़े की, यानी running horse जो पिक्चर्स होती हैं वो बहुत से घरों में आपने देखी होंगी, परंतु वो कई बार जो है बहुत गलत डायरेक्शन में लगी होती हैं, गलत तरीके से लगी हुई होती हैं। क्या है इनका सही तरीका, किस प्रकार के घोड़े होने चाहिए, घोड़ों के पीछे किस प्रकार का बैकग्राउंड होना चाहिए, या फिर केवल किस रंग के घोड़ों का उपयोग करके आप जो है अपने जीवन में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। तो देखते हैं जीवन में सफलता हासिल करने के लिए सबसे पहले तो बहुत ज़रूरी होता है इंसान इंसान का जो है स्वस्थ होना, ऊर्जावान होना, और सबसे पहले अपने जीवन की सभी प्रकार की नेगेटिव ऊर्जाएँ जो हैं घर के बाहर हों। अगर घर के अंदर नेगेटिव ऊर्जा होंगी, मैं फिर से वही बात कहूँगी, आपके घर में कभी भी लक्ष्मी जी का वास नहीं होगा। इस बात को आप सदैव ध्यान रखें। अगर आप ऊर्जा से भरपूर हैं, अपने कार्य की क्षमता में आप प्रबल हैं, तो सफलता आपके कदम चूमेंगी, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। मंगल जिनका बहुत ज़्यादा तेज़ होता है, आप देखेंगे वो व्यक्ति कभी हारते नहीं हैं। उन्हें जितना मर्जी स्ट्रगल करवा लो, वो उनके जीवन में जितनी मर्जी मेहनत करवा लो, वो हमेशा मेहनत करते हैं और उच्च कोटि पर जाते हैं, केवल अपनी मेहनत के दम पे, भले वो बहुत निम्न परिवार में भी जन्मे हों। तो घोड़े की तस्वीर जो होती है उसी प्रकार की होती है, किस्मत चमकाने वाली, क्योंकि वो ऊर्जा होती है, वो दिन भर काम करने वाली होती है। घोड़े जो होते हैं बहुत ऊर्जावान होते हैं, बिना थके बिना हारे कार्य करते हैं। तो भाइयों और बहनों, आज हम बात करेंगे कि हमें कितने घोड़ों की जो तस्वीर है अपने घर पर लगानी है या व्यवसायिक स्थल पर लगानी है, और या फिर अगर हम नौकरी करते हैं तो जॉब में किस प्रकार से अपना दबदबा बनाने के लिए कितने घोड़ों का प्रयोग करें। तो घोड़ों की तस्वीरें जो आम मार्केट में देखने को मिलती हैं, कई बार 11, 15 और कई बार 18, 28 के अंक में भी देखी जाती है, परंतु जो सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा समृद्धिदायक घोड़ों की तस्वीर मानी गई है, या कह सकते हैं जो ऊर्जावान तस्वीर मानी गई है, वो सात जो घोड़े होते हैं, वो दौड़ते हुए घोड़े जो होते हैं वो व्यवसाय के लिए बहुत ज़्यादा प्रगति के सूचक माने जाते हैं। क्योंकि आप अगर ध्यान देंगे तो हिंदू धर्मशास्त्र में शास्त्र जो होते हैं उनके अनुसार सात अंग सार्वभौमिक है, प्राकृतिक है, यानी कि प्रकृति से जुड़ा हुआ है, मदर अर्थ से जुड़ा हुआ है। ध्यान देने वाली बात यहाँ पर यह भी है कि इंद्रधनुष जो होते हैं सात रंगों के होते हैं, सप्तऋषि जो होते हैं सात होते हैं, शादी के फेरे सात होते हैं, सात जन्म होते हैं, इसलिए जो नंबर होता है ये प्राकृतिक रूप से बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। और ख़ास तौर पर अगर आप कोई व्यवसाय शुरू करते हैं, नौकरी में अगर आगे बढ़ना चाहते हैं, तो सात रंग जो है आपको बहुत ज़्यादा प्रगति देता है। किस दीवार पे लगानी है उसके बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे। और घोड़े जो होंगे, अगर आप सफ़ेद रंग के घोड़े लगाते हैं साथ, और उनका जो बैकग्राउंड होगा इस बात का ध्यान रखें कि सदैव जो होना चाहिए वो उगता हुआ सूरज होना चाहिए, पानी होना चाहिए, या फिर जो हरा मैदान होता है वो होना चाहिए। बंजर भूमि नहीं होनी चाहिए, ढलता हुआ सूरज नहीं होना चाहिए, रात का समय नहीं होना चाहिए। उसके पीछे जो है पक्षी, पशु या किसी प्रकार के पक्षी जो बैठे हुए हैं पेड़ों पे वो नहीं होने चाहिए। पेड़ अगर लगे हैं तो हरियाली लिए होने चाहिए, हरे पत्ते होने चाहिए, उसमें सूखे पत्ते नहीं होने चाहिए। आप देखेंगे तो बहुत से ऐसी तस्वीरें मिल जाती हैं जिसमें रात का अंधेरा होता है, पानी थमा हुआ होता है, सूरज डूबता हुआ दिखाई देता है बैकग्राउंड में, और कई बार वो बंजर ज़मीन पर दौड़ रहे होते हैं। तो बंजर ज़मीन पर अगर वो दौड़ते हैं तो आप अपने जीवन में सिर्फ मेहनत करते जाएंगे और आपको उस बंजर ज़मीन से कुछ प्राप्त नहीं होगा। जिस प्रकार से हम खेती करते हैं तो हमें हरियाली की ज़रूरत होती है, हमें एक उपजाऊ ज़मीन की ज़रूरत होती है। ख़ास तौर पर अगर हम बहुत बड़ी मात्रा में धन चाहते हैं तो आपको जो है अपने जीवन में हरियाली चाहिए, आपको अपने जीवन में जो है सौभाग्य चाहिए। तो हरियाली का सूचक क्या होगी, या वो घास, अगर घास क्योंकि ग्रीन रंग की होती है, ग्रीनरी हमेशा डॉलर्स के साथ, ग्रीनरी हमेशा पैसों के साथ जोड़ी जाती है, ग्रीनरी हमेशा जो है आपके सुख के साथ जोड़ी जाती है, शांति के साथ जोड़ी जाती है। तो ग्रीनरी अगर होगी हरे रंग की तो बहुत शुभ रहेगा। उगता हुआ सूरज अगर उस पिक्चर में मिल जाए तो वो भी बहुत ज़्यादा शुभ होगा, यानी कि ये सोने पे सुहागे वाली बात होगी कि ग्रीनरी के साथ जो है उन्नति प्रगति, क्योंकि सूरज जो है सदैव बढ़ता हुआ दिखाई देता है, ऊंचाइयां लेता हुआ दिखाई देता है। तो ये चीज़ें अगर होंगी तो आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा प्राप्त होगा। और भाइयों और बहनों, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि घोड़े जो हों थके हुए नहीं दिखने चाहिए, उनके चेहरे पे से तेज होना चाहिए। जब भी आप कोई पिक्चर लगाते हैं, आपकी खुद की भी कोई पिक्चर लगाते हैं अपने घर पर, तो आप सदैव इस बात का ध्यान रखें कि जो प्रसन्न मुद्रा होती है उसी की तस्वीरें हमें हमेशा सदैव अपने घर में लगानी चाहिए। कोई भी जो ऐसा आर्टिफिशियल अगर हम कोई स्टैचू लगा रहे हैं या हम कुछ भी चीज़ रख रहे हैं अपने घर पर, तो सोच समझ के रखनी चाहिए, क्योंकि वो जो चीज़ है एक प्रकार से हमारे घर का ही हिस्सा बन जाती है और हमारे घर में जो होता है वही हमारे जीवन में आने लगता है। तो अब अगर आप लक्ष्मी के स्थायी निवास के लिए चाहते हैं तो सफ़ेद रंग का घोड़ा होना चाहिए। और अगर आप इसके लिए घर का मुख्य हॉल ले लेते हैं तो दक्षिण दीवार यानी साउथ की जो दीवार होती है बहुत शुभ मानी जाती है घोड़े की तस्वीर लगाने के लिए। फायर एलिमेंट रहता है और वहाँ से जो है एनर्जीज लगातार आती रहती हैं। तो घर के अंदर आते हुए मुख मुख वाले घोड़े की अगर तस्वीर लगाएंगे तो ही आपको जो है सफलताएं प्राप्त होंगी। और अगर मैं इस बात आपको एक बात और बता देती हूँ कि अगर ऑफिस में लगा रहे हैं या व्यापार स्थल पे लगा रहे हैं तो भी साउथ की जो दीवार होगी उसमें एक बड़ा पोस्टर आप लगा लीजिए तो वो बहुत ज़्यादा, और उसकी अगर बॉर्डर गोल्डन रंग की होगी या फ्रेम करवा लेते हैं गोल्डन रंग में, तो ये जो है कहीं ना कहीं उस चीज़ को स्टेबल कर देगा, उस चीज़ के ऊपर एक मोहर लगा देगा। क्योंकि कई बार हम पोस्टर्स जो है बिना फ्रेमिंग के लगा देते हैं तो वो जो है खुले हुए होते हैं चारों तरफ से, यानी धन आता है चला जाता है, आता है चला।
जब हम उसी चीज़ को फ्रेम करवा के और गोल्डन फ्रेम में लगवा देते हैं तो वो धन को जो है रोक देता है, यानी वो ब्लॉक कर देता है उस चीज़ को। तो सफलताओं को वो जो है रोकेगा, यानी स्थायी हो जाएंगी सफलताएं आपकी, आने जाने वाली जो दिक्कतें हैं, धन आना जाना ये सब रुकेगा। स्थायी जो एक चीज़ होती है, हम हमारे जीवन में स्थायी चीज़ें चाहते हैं, वो स्थायी हो जाएंगी। अब आप अगर कर्ज से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, कर्ज आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है और आपको लगता है कि कर्ज जो है उतर नहीं रहा है, तो आपको क्या करना है, आपको आर्टिफिशियल घोड़े लेने हैं, वाइट रंग के जोड़े में ले लीजिए आप तो बहुत अच्छा रहेगा। सात मिल जाएं, सात बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से मिलते हैं, अगर सात घोड़े मिल जाते हैं स्टैचू के रूप में तो आप वो ले लीजिए। गोल्डन रंग के ले सकते हैं, आपको किसी भी गिफ्ट शॉप पर आसानी से मिल जाएगा। आपको क्या करना है, घर की उत्तर पश्चिम दिशा जो होती है वहां पर आपको ये लगा देने हैं। आप देखेंगे कर्ज की जो परेशानी है वो दूर होने लगेगी अपने आप ही। अब घोड़े ही क्यों, घोड़े आप देखेंगे तो हम जब शनि की शांति चाहते हैं तो स्पेशली हम जो है घोड़ों की नाल, यानी उनके जो पैर का शू कहा जाता है, जो horse शू के रूप में प्रसिद्ध है, हम उसकी अंगूठी पहनते हैं नज़र के लिए, हम उसे अपने घर के बाहर लगाते हैं या गुड लक के लिए लगाते हैं। उसका सिक्का लोग बनवा कर अपने पर्स में रखते हैं और अपना नाम गुदवा कर उसके ऊपर जो है अपने पास हमेशा एक लकी चार्म के रूप में रखते हैं, क्योंकि घोड़ा जो है बहुत ज़्यादा ऊर्जा का प्रतीक माना जाता है। घोड़ों की सेवा से भी जो है आपको बहुत ज़्यादा सफलताएं प्राप्त होती हैं। अगर घोड़ों को आप चने खिला सकते हैं या उन पर जो है उन्हें आप भोजन के रूप में कुछ दान दे सकते हैं तो वो ज़रूर हमें देना चाहिए, जिससे कि आपके जीवन में समृद्धि बढ़े। अब अगर आपको ये चीज़ें बहुत ज़्यादा सोचने पे आती हैं कि हम अगर ऐसी तस्वीरें लगा भी देंगे तो बस आपको क्या करना है, उन्हें डेली अगर आप देख सकते हैं तो प्रसन्नचित्त मुद्रा में देखिए तो वो उतनी ज़्यादा आपकी एनर्जी से भरपूर होंगी। उनके अंदर आप जो है एनर्जीज अपने थ्रू जो है फ़ोटोज़ के अंदर एनर्जीज डालेंगे, तो आप देखना शुरू कर दीजिए। बहुत सिंपल उपाय है, आप प्रसन्न होकर बस उन चीज़ों को देखिए, आपके जीवन में वो अपने आप ही घटित होने लगेंगी। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों, जय माता दी।